स्वागत है साथियों आप सभी का ट्रेड द ट्रेंड चैनल में। इस वीडियो में काफ़ी सारी लर्निंग आपके लिए लेके आया हूँ आज की मार्केट से। किस तरह के चार्ट्स रहे, कैसे आपको एंटर करना था और अपने profit को बढ़ाना था। अगर आज आप एक दो अच्छे चार्ट्स पकड़ लेते तो आज आपका profit बाकी दिनों के मुकाबले बहुत ज़्यादा हो सकता था। जी हाँ, आज आप बहुत पैसा कमा सकते थे बाकी दिनों के मुकाबले अगर आप चार्ट्स अच्छे से पकड़ लेते और अच्छी पोजीशन से एंट्री लेते। तो इसी वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आपने एंट्री लेनी थी इन चार्ट्स में और कैसे आप अपना profit बढ़ा सकते थे। सबसे पहले देख लेते हैं कि Twitter पे आज क्या लर्निंग थी। तो देखिए Twitter पे यहाँ पे मैंने ट्वीट किया था, ये रिलायंस का चार्ट एक मिनट पे दस बज के नौ मिनट पे एक आपको एक सपोर्ट बना के यहाँ पे दिया था कि सोलह सौ का ये सपोर्ट है, इससे नीचे जो है काफ़ी यहाँ पे आपको फॉल देखने को मिल सकता है। दस बज के नौ मिनट पे ये चार्ट दिया था और देखिए कितनी जल्दी रिस्पॉन्स आया। दस बज के बारह मिनट पे ये सपोर्ट फॉल भी हो गया और यहाँ से आपको एक अच्छा profit हुआ होगा अगर आपने इसको यहाँ से शॉर्ट किया है। सोलह सौ से अगर आपने इसको शॉर्ट किया है या पंद्रह सौ अट्ठानवे से आपने इसको शॉर्ट किया, थोड़ा नीचे इस लाइन से अगर आपने आपका ऑर्डर फिल हुआ है तो ये पंद्रह सौ पिचासी बयासी तक गया था। एक परसेंट का आपको profit जो है तीन मिनट के अंदर, तीन से चार मिनट के अंदर एक परसेंट का profit आपको हुआ होगा अगर आपने ये यहाँ पे मेरे Twitter पे फॉलो किया और इसको शॉर्ट किया। एक और लर्निंग के लिए आपको दिखाया था कि देखिए बजाज ऑटो में जो रेजिस्टेंस था आज के दिन का, शुरुआती रेजिस्टेंस था ये मॉर्निंग से लेके, देखिए ये कैसे बार बार रिजेक्ट हो रहा था। तो रेजिस्टेंस जब ब्रेक होता है तो एक बड़ी कैंडल वहाँ पे आती है, एक छोटा सा ट्रेड वहाँ पे पॉसिबल हो जाता है। देखिए कैसे रेजिस्टेंस को रिजेक्ट हो रहा था बार बार, लेकिन फिर एकदम से बड़ी कैंडल के साथ यहाँ पे ये ब्रेक हुआ है। ये देखिए एक और बजाज फाइनेंस का यहाँ पे रेजिस्टेंस था जो इसको फॉलो बार बार यहाँ से रिजेक्ट हो रहा था। तो आप कोशिश कीजिए कि रेजिस्टेंस पे एटलीस्ट पार्शियल profit ज़रूर बुक कर लें, उसके बाद आगे चलें, या फिर कुछ profit वहाँ पे कुछ अपने शेयर जो है वहाँ पे छोड़ दीजिए कि और profit होता है तो आगे बुक किया जाएगा। क्योंकि कहा जाता है कि मून बैग जो है छोटे-छोटे ही होते हैं, छोटा सा बैग छोड़ देते हैं कि लास्ट में बुक करेंगे। और साथियों फॉलो कर सकते हैं ट्रेड दी ट्रेंड 99। अगर आपको लाइव टिप्स चाहिए तो लाइव चार्टिंग सीखनी है तो कैसे मार्केट टाइम में सपोर्ट रेजिस्टेंस निकाल के दिए जाते हैं। एक बहुत बड़ी अनाउंसमेंट है, बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी कि टेलीग्राम ग्रुप जो है आप शुरू कीजिए। तो टेलीग्राम ग्रुप मैंने यहाँ पे चैनल, मैंने Telegram Channel बनाया है यहाँ पे।
ट्रेड दी ट्रेंड 99 आप यहाँ पे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, trade the trend underscore 99। Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप डायरेक्ट क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। Trade the trend 99 Telegram Channel आप ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। एक और इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट है कि ट्रेनिंग कल से शुरू हो रही है। कोई अगर मेंबर सीखना चाहता है चार्ट्स को रीड करना तो मुझे कांटेक्ट कर सकता है suncrypt ninety nine at Gmail dot com या फिर टेलीग्राम पे कांटेक्ट कर सकता है ट्रेड द ट्रेंड 99 पे। पूरी ट्रेनिंग रहेगी, ये चार्ट्स को रीड करना कंप्लीटली इसमें सिखाया जाएगा। आइए चले शुरू करते हैं पीवीआर के चार्ट से। दोस्तों ये एक ऐसा चार्ट है आज के दिन का, अगर आपने इसको अच्छे से अच्छी जगह से अगर इसने आपने एंट्री ली होती, एंट्री पोजीशन आपकी स्टेबल होती, तो इसमें आज जो profit पोटेंशियल था वो अठारह हज़ार रुपये था पर हंड्रेड शेयर। अगर आपने सौ शेयर लिए होते तो आपको अठारह हज़ार रुपये तक profit हो सकता था आज। और अगर पाँच सौ अगर आपने धीरे धीरे लिए होते तो साठ से नब्बे हज़ार तक का profit था आज इस शेयर में। देखिए ये चार्ट यहाँ से शुरू होता है, चलिए देखते हैं शुरू से। ये चार्ट शुरू होता है यहाँ से, देखिए आज के दिन से, ये फर्स्ट कैंडल है आज की, और फिर इसको यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस करने को मिला, फिर रेजिस्टेंस फेस करने को मिला यहाँ पे। तो आपको ये मैं जो मैं स्ट्रेटेजी आज लेके आया हूँ ये कम्प्लीटली रेजिस्टेंस पे बेस्ड है। रेजिस्टेंस को कैसे ओवरकम करना है और कैसे ट्रेड करना है रेजिस्टेंस से ऊपर। देखिए जब एक दो बार इसने रेजिस्टेंस को फेस किया है और ये यहाँ से बढ़ता जा रहा है, जो इसका लोअर प्राइस है वो बढ़ता जा रहा है, तो डेफिनेटली ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा और रेजिस्टेंस के ऊपर आप बाय कर सकते हैं। कभी भी रेजिस्टेंस के नीचे दोबारा नहीं आएगा, कभी भी तो कुछ नहीं होता मार्केट में। प्रोबेबिलिटी हाई है कि रेजिस्टेंस से नीचे ये दोबारा नहीं आएगा। आपने यहाँ पे परचेज किया, देखिए फिर ग्यारह सौ रुपये यहाँ पे प्राइस था, तभी मैंने यहाँ से लगाया कि ग्यारह सौ रुपये पे आपने परचेज़ किया तो बारह सौ अस्सी तक ये अठारह हज़ार रुपये पर हंड्रेड शेयर्स का यहाँ पे profit था। सेकंड चीज़ आप देखिए कि यहाँ पे फिर रेजिस्टेंस इसने फेस किया, कैसे रिजेक्ट हो रहा है यहाँ से। फिर रेजिस्टेंस से ऊपर एंट्री करते तो एक स्टेबल एंट्री होती, क्योंकि प्राइस कभी नीचे नहीं आया, आपका स्टॉप लॉस यहाँ पे हिट नहीं होता। फिर यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया, यहाँ पे थोड़ा रिस्की था, लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे वॉल्यूम्स आपको देखनी पड़ेंगी। देखिए वॉल्यूम देखिए लास्ट के पार्ट की, इन पार्ट की आप वॉल्यूम देखिए, ये वॉल्यूम शुरू में भी यहाँ पे नहीं है। जब चार्ट दिन का चार्ट जब शुरू होता है तो वॉल्यूम्स बहुत हाई होती है मॉर्निंग में, लेकिन पीवीआर में वॉल्यूम्स देखिए दो बजे के बाद कितनी हाई वॉल्यूम्स हैं यहाँ पे, और इन वॉल्यूम से ही आपको ब्रेकआउट का यहाँ पे अंदाज़ा हो गया होगा कि और ब्रेकआउट यहाँ पे पॉसिबल है डेफिनेटली। तो ये आज का पीवीआर का चार्ट था जिसमें profit पोटेंशियल अठारह हज़ार रुपये पर हंड्रेड शेयर पॉसिबल था। आपने कैसे एंट्री ली, कैसे एग्जिट किया, वो आप पे डिपेंड करता है।
चलिए दिन का दूसरा शेयर आज का देख लेते हैं। ये है टाटा मोटर्स का शेयर। सेम स्ट्रेटेजी है, सेम तरीके से देखेंगे इसको, वही अपना रेजिस्टेंस लगा के चलेंगे। रेजिस्टेंस से ही आज, आज जो मैं स्ट्रेटेजी आज लेके आया हूँ वो कम्प्लीटली रेजिस्टेंस पे ही बेस्ड है। तो देखिए ये यहाँ से चार्ट शुरू होता है, तो ये फर्स्ट रेजिस्टेंस है जहाँ से ये रिजेक्ट हुआ, फर्स्ट रेजिस्टेंस से ये रिजेक्ट होता है। तो आपको कहाँ बाय करना है, फर्स्ट ये रेजिस्टेंस के ऊपर। जब ये रेजिस्टेंस क्लियर हो गया, एटलीस्ट थ्री कैंडल्स हो रेजिस्टेंस के लिए, एटलीस्ट थ्री कैंडल्स हो, थर्ड कैंडल थोड़ा नीचे भी रहेगी तो भी ओके है। तो रेजिस्टेंस से ऊपर आपने बाय किया तो आपको स्टेबल एंट्री यहाँ पे मिली एक, और इससे नीचे फिर प्राइस नहीं आया है, क्योंकि अगर आप इससे ऊपर बाय करते हैं तो स्टॉप लॉस डेफिनेटली इसके नीचे ही रखा जाएगा। फिर से आप देखिए वही रहता है, जिग जैग पैटर्न फॉलो करता है चार्ट, जिग जैग पैटर्न में ही वहाँ पे चला है चार्ट। ये देखिए आपको सिर्फ एक रेजिस्टेंस को ब्रेक करना था यहाँ पे, और एक रेजिस्टेंस अगर आपने यहाँ पे क्रॉस कर लिया, रेजिस्टेंस के ऊपर बाय किया, तो एक एंट्री आपको स्टेबल यहाँ पे मिल जाती है। और उसके बाद फिर आप जैसे मर्जी उसको शांति से बैठे रहिए पूरे दिन और अपना profit का बटन चलाते रहिए, बस देखते रहिए कितना profit हुआ एक दिन में। स्टेबिलिटी आ जाएगी। यहाँ 103 पे अगर आपने एंटर किया है तो यहाँ मैक्सिमम 110 तक गया है, यानी कि लगभग पाँच से छः परसेंट आपको यहाँ पे मिल सकता था। तो एंट्री कैसे करें, रेजिस्टेंस के ऊपर एंट्री करें, स्टॉप लॉस कहाँ रखें, रेजिस्टेंस के नीचे स्टॉप लॉस रखें। ये एक अच्छी स्ट्रेटेजी है अगर आप चा-, पाँच मिनट के पंद्रह मिनट के चार्ट में अगर आप एंट्री करना चाहते हैं बुलिश डे में। आज की स्ट्रेटेजी जो है बुलिश डे के लिए है। ये चार्ट है इन भारती इंफ्राटेल का आज का। इसमें मैं आपको ये दिखा दिखाता हूँ कि देखिए ये फर्स्ट कैंडल थी आज की। तो फर्स्ट कैंडल के बाद जो है ये जो कैंडल्स आई, तीन कैंडल्स, इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कि बायर्स कैसे पुश करते जा रहे हैं कैंडल्स को, और यहाँ से क्लियर इंडिकेशन मिलता है कि इतना इजी नहीं है, हाई प्रोबेबिलिटी है कि प्राइस ऊपर ही जाने वाला है। और सेफ्टी पॉइंट लीजिए, ये जब यहाँ से रिजेक्ट होती है कैंडल तो यहाँ पे रेजिस्टेंस से ऊपर बाय कीजिए आप, फिर देखिए आपका स्टॉप लॉस हिट होने के चांस यहाँ पे हैं ही नहीं, इससे ऊपर कैसे चार्ट चलता चला जाएगा। और यहाँ फिर रेजिस्टेंस है तो देखिए इसने यहाँ से सपोर्ट लिया है, रेजिस्टेंस के नीचे चार्ट दोबारा नहीं आता अगर वो अप ट्रेंड में है तो। तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है, रेजिस्टेंस के ऊपर बाय करना है और अपने profit को बढ़ाना है। अलग-अलग चीज़ें हैं हर चार्ट में सीखने के लिए। ये बंधन बैंक का चार्ट है आज का, <clears throat> देखिए इसमें कुछ और है सीखने के लिए।
आपको आइडेंटिफाई करना है कि कहाँ सप्लाई जोन है। ये सप्लाई जोन है, देखिए जहाँ पे आपको ऊपर की तरफ शेडो ही शेडो दिख रही है कैंडल्स की, कि वहाँ पे सेलर्स हैं और वो बेच रहे हैं। नीचे जो है एकदम से डिमांड जोन है कि यहाँ पे बाइंग हो रही है। ऊपर देखिए सिमिलरली आइडेंटिफाई कीजिए। फिर ये एक जो है फाइट आ जाती है बुल्स और बियर्स के बीच में, एकदम से ब्रेकआउट होता है और यहाँ से देखिए कैसे प्राइस बढ़ता चला जाता है। यहाँ से आइडेंटिफाई कीजिए पैटर्न्स को, छोटी-छोटी चीज़ों को आइडेंटिफाई कीजिए, आपको बहुत profit होने वाला है उससे। ये इंडिगो का आज का चार्ट है, देखिए इंडिगो के चार्ट में आज एक्यूमुलेशन जोन जो है इसको आइडेंटिफाई देखिए कीजिए। यहाँ पे एक्यूमुलेशन चल रहा है, फिर एकदम से ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। एक्यूमुलेशन से ऊपर जाएगा तो एकदम से आपको यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। वॉल्यूम्स देखिए, यहाँ पे वॉल्यूम बिल्कुल ज़ीरो है, फिर एकदम से वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ती है और बढ़ती चली जाती है वॉल्यूम। तो इस जोन से ऊपर एक ग्यारह सौ पचास पे अगर आप एंट्री करते हैं तो बारह सौ तक चार्ट गया है, मतलब पाँच परसेंट यहाँ पे पॉसिबल था, अगर ध्यान से चार्ट को ऑब्जर्व किया जाता तो पॉसिबल था यहाँ पे। ये चार्ट है देखिए बैंक निफ्टी का आज का। बैंक निफ्टी के इस चार्ट में मैं आपको सिखाने के लिए लेके आया हूँ कि इसको ट्रेड नहीं करना है, ऐसे चार्ट को ट्रेड नहीं करना है। ये भले ही अप ट्रेंड में है, लेकिन इसको देखिए दो कैंडल ग्रीन है, दो रेड हैं, दो कैंडल ग्रीन है, दो रेड हैं, तो ये आपका स्टॉप लॉस जल्दी ही हिट कर देगा। आप ज़्यादा स्टॉप लॉस लगा नहीं पाएंगे, प्राइस ज़्यादा है बैंक निफ्टी का, तो छोटे-छोटे स्टॉप लॉस से ही आप खेलेंगे इसमें, और ये आपका स्टॉप लॉस डेफिनेटली हिट कर देगा कहीं ना कहीं पे। तो ऐसे चार्ट में रिस्क रिवॉर्ड रेशियो कम होता है, ऐसे चार्ट को अवॉइड कीजिए। ये डेली का चार्ट है दोस्तों यूबीएल का, इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बस ये रेजिस्टेंस है जो इसने क्रॉस कर लिया है यूबीएल ने। कभी-कभी छोटी-छोटी बातों पे भी ध्यान देना पड़ता है कि जब मारुति की गाड़ियां नहीं बिक रही, उसका चार्ट ऊपर जा रहा है, तो लिक्वर तो बिक रहा है, दारू तो बिक रही है मार्केट में। सबसे पहले दारू के बिना तो सरकार भी नहीं चल पाती है, तो इसका स्टॉक डेफिनेटली ऊपर यहाँ पे जाने वाला था। मतलब कुछ आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी अपने दिमाग में रखने चाहिए, मार्केट में क्या चल रहा है, क्या नहीं चल रहा है, किसके रिजल्ट्स अच्छे आ सकते हैं। तो ये अगर हम बेसिक सोच के साथ खरीदते तो आज आपको ये एक अच्छा profit दे जाता है यूबीएल। अगर पिछले दो तीन दिन से भी काफ़ी टाइम से अगर आप यहाँ होल्ड करके रखते तो एटलीस्ट देखिए ये, ये इसने एक क्लियर सपोर्ट यहाँ पे बनाया था आठ सौ साठ के करीब, तो आठ सौ साठ से एक हज़ार बीस तक ये अच्छा यहाँ पे profit हो सकता था। पीएनबी का मैंने आपको देखिए एक स्पेशल वीडियो बनाया था चैनल पे, जब पीएनबी ट्रेड कर रहा था छब्बीस सत्ताईस रुपये पे, और मैंने कहा था कि बैंक में इतनी बुराई नहीं है, बस इसके प्रोविजनिंग ज़्यादा है, प्रोविजनिंग की वजह से बैंक के रिज़ल्ट अच्छे नहीं आते हैं। तो तो आपको बताया गया था कि अगर प्रोविजनिंग जिस साल कम हो जाएगी उस साल इसके रिजल्ट अच्छे आएंगे और एकदम से आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे। सत्ताईस रुपये पे मैंने तो बोला था कि बाय किया जा सकता है, सत्ताईस रुपये एक अच्छा प्राइस था। अब देखिए चौंतीस रुपये यहाँ पे प्राइस हो गया है, लगभग लगभग बीस परसेंट से ज़्यादा, बाईस तेईस परसेंट यहाँ पे इसका रिटर्न हो गया है अब तक का। दोस्तों ये चार्ट्स थे आज के लिए। अगर आपको ट्रेनिंग अटेंड करनी है, चार्ट्स सीखना चाहते हैं तो कल से ट्रेनिंग शुरू होगी, सैटरडे से चार पाँच दिन की ट्रेनिंग है, कंप्लीट नॉलेज ट्रांसफ़र होगी उस ट्रेनिंग में। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए प्लीज़, डिस्क्रिप्शन में लिंक है टेलीग्राम ग्रुप का, बहुत आपको लर्निंग मिलेगी टेलीग्राम ग्रुप पे। और अगर लाइव देखना चाहते हैं तो मेरा हैंडल फॉलो कर सकते हैं, trade the trend ninety nine. Thank you.